ई, विद्रोह के असफलता के कारण। सामान्य परिचय। पूर्व के अन्य विद्रोहों की अपेक्षा अठारह का विद्रोह कहीं अधिक विस्तृत था। इस विद्रोह में सैनिक तथा असैनिक दोनों वर्गों ने हिस्सा लिया, फिर भी यह विद्रोह असफल रहा। विद्रोह के असफलता के प्रमुख कारण इस प्रकार हैं। नंबर एक, विद्रोह के सीमित स्वरूप। नंबर दो, देशी नरेशों एवं सामंतों की गद्दारी। नंबर तीन, योग्य नेतृत्व का अभाव। नंबर चार, संगठन का अभाव। नंबर पांच, निश्चित उद्देश्य का अभाव। नंबर छह, सीमित साधन। नंबर सात, जन समर्थन का अभाव। नंबर आठ, अंग्रेजों के अनुकूल परिस्थितियां एवं कुशल नेतृत्व। आइए अब इनका क्रमशः अध्ययन करें। नंबर एक, विद्रोह का सीमित स्वरूप। सन अठारह ईस्वी का यह विद्रोह स्थानीय, सीमित और कुसंगठित था। विद्रोह का निश्चित समय से पूर्व विस्फोट हो जाने के कारण यह अखिल भारतीय आंदोलन का रूप धारण नहीं कर सका और भारत के कुछ ही भागों तक सीमित रहा। भारत के कुछ राज्यों जैसे बंगाल, पंजाब, कश्मीर, उड़ीसा एवं दक्षिण भारत में यह क्रांति फैल नहीं पाई थी। नंबर दो, देशी नरेशों एवं सामंतों की गद्दारी। अठारह ईस्वी के विद्रोह का स्वरूप मुख्यतः सामंतवादी था, जिसमें कुछ राष्ट्रवाद के तत्व विद्यमान थे। अवध और रुहेलखंड के तथा अन्य उत्तर भारत के सामंतवादी तत्वों ने विद्रोह का नेतृत्व किया और दूसरी ओर अन्य सामंतवादी तत्वों ने विद्रोह के दमन करने में सहायता की। पंजाब के सिख सरदार, कश्मीर के गुलाब सिंह, ग्वालियर के सिंधिया और उनके मंत्री दिनकर राव, हैदराबाद के सालार जंग, भोपाल की बेगम और नेपाल के एक मंत्री सर जंग बहादुर की स्वामी भक्ति अंग्रेजों के साथ थी। इन सभी राजाओं की गद्दारी के कारण विद्रोह असफल रहा। नंबर तीन, योग्य नेतृत्व का अभाव। इस विद्रोह में मजबूत केंद्रीय संगठन का अभाव था तथा विभिन्न भागों के विद्रोहियों में कोई तालमेल नहीं था। इनमें वीरता एवं बहादुरी की भावना थी, किंतु योग्य सेनापति के गुण नहीं थे, जिसका उदाहरण बहादुर शाह द्वारा दिल्ली आने वाली अंग्रेजी सेना को बाहर ही रोकने का प्रयास नहीं करना है। नंबर चार, संगठन का अभाव। विद्रोही नेताओं में अनुभव, संगठन क्षमता तथा मिलकर कार्य करने की शक्ति की कमी थी। छापा मारने से अथवा सहसा आक्रमण करने से लुप्त स्वतंत्रता नहीं लौट सकती थी। विद्रोह समाप्त होने के पश्चात जो अनेक आयोग और जांच समितियां नियुक्त की गईं, उनमें से किसी को भी विद्रोह के पीछे योजनाबद्ध कार्यक्रम के प्रमाण नहीं मिले। नंबर पांच, निश्चित उद्देश्य का अभाव। विद्रोहियों के सामने विदेशी विरोध भावना के अतिरिक्त कोई अन्य सामान्य उद्देश्य नहीं था। सभी प्रमुख नेताओं के अपने व्यक्तिगत हित थे। अठारह ईस्वी के विद्रोह में यह कहना कठिन है कि सभी विद्रोही राष्ट्रीयता की भावना से प्रेरित होकर लड़ रहे थे। भारतीय सैनिकों ने चर्बी वाले कारतूसों के कारण विद्रोह किया। सैनिकों को अंतिम लक्ष्य पता नहीं था। इसी तरह अन्य विद्रोहियों ने भी विद्रोह किया।
नंबर छह, सीमित साधन। अंग्रेजों की तुलना में विद्रोहियों के साधन सीमित थे। जहां भारतीय सैनिक भाले व तलवार से युद्ध कर रहे थे, वहीं अंग्रेज सैनिक नवीन राइफलों का प्रयोग कर रहे थे, जिसका अनुसरण करके बुंदेलखंड में बानपर के राजा मदन सिंह ने यूरोपीय ढंग पर तोपें ढालने का कारखाना स्थापित किया, जिसमें बनी हुई तोपें अंग्रेजों द्वारा प्रयोग की गईं। इसके अतिरिक्त अंग्रेजों ने रेल, तार, डाक एवं सामुद्रिक मार्ग का लाभ उठाकर सेना का स्थानांतरण आवश्यकता अनुसार किया। नंबर सात, जन समर्थन का अभाव। जन समर्थन के अभाव के अंतर्गत शिक्षित वर्ग की उदासीनता की विशेष भूमिका रही। इस विद्रोह में शिक्षित भारतीयों ने न तो भाग लिया और न ही उसका समर्थन किया। अपितु व्यापारियों एवं शिक्षित वर्ग ने कलकत्ता एवं बंबई में अंग्रेजों की सफलता के लिए प्रार्थना की। इनके अतिरिक्त कृषक वर्ग की उपेक्षा भी विद्रोहियों की एक बड़ी मुहुल थी। इन्होंने अपने आंदोलन को राजाओं एवं जमींदारों का आंदोलन बना रखा था, अतः ये जनसाधारण का आंदोलन नहीं बन सका। नंबर आठ, अंग्रेजों के अनुकूल परिस्थितियां एवं कुशल नेतृत्व। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में परिस्थितियां अंग्रेजों के अनुकूल थीं। इस समय क्रीमिया तथा चीन की लड़ाइयों का अंत हो चुका था तथा विद्रोहियों को सहायता देने वाला कोई विदेशी शासक भी नहीं था। दूसरी तरफ अंग्रेजी सरकार को Neil Outram Lawrence, Havelock Hughes, Nicholson, Campbell जैसे सेनापतियों की सेवाएं प्राप्त हुई, जिन्हें कई युद्धों का अनुभव था।